हेलो मेरे प्यारे विद्यार्थियों, कैसे हो आप सभी लोग? उम्मीद कर रहा हूं कि सब लोग बहुत ही बेहतरीन होंगे। तो चलिए बच्चों, आज के इस वीडियो लेक्चर में हम लोग अपने फेज वन के बारे में बात करते हैं। तो बच्चे में सारे बच्चों को मेरे पता है कि हम लोग लास्ट वाले लेक्चर के अंदर ये बात किए हुए थे कि भैया हम जो है पूरी की पूरी जो Chemistry है उसको कैसे खत्म करेंगे, पूरी की पूरी जो Chemistry है उसको जो है दो दिनों के अंदर हम लोग कैसे पढ़ने वाले हैं उसके ऊपर बात किए थे। और उसके ऊपर बच्चे मैंने पूरी की पूरी एक जो है वीडियो लेके आई थी, वीडियो जो है डेडिकेट किया था, जहां पे मैंने ये बात किया हुआ था कि हम एक शेड्यूल जो है वहां पे बात किए हुए थे, उस शेड्यूल के अकॉर्डिंग, उस टाइम टेबल के अकॉर्डिंग हम जो है उस टाइम फ्रेम के अकॉर्डिंग हम जो हमारी Chemistry को कैसे कंप्लीट करेंगे उसके ऊपर मैंने बात किया हुआ। तो सबसे पहले बेटा आप लोग जो बच्चे जो है वो लेक्चर नहीं देखेंगे, वीडियो नहीं देखा होगा, तो सबसे पहले वीडियो थोड़ा थोड़ी देर के लिए बच्चा टू एक्स में करके वीडियो देख के आइएगा, फिर जाके ये वीडियो क्या कर दीजिए थोड़ा सा देखने की कोशिश कीजिएगा, जिससे आपको जो चीजें है वो जल्दी से जो है क्लियरिफाई हो पाएगी। चलिए बच्चों भाई आज बात करते हैं फेज वन के बारे में। तो फेज वन हमारा क्या होता है सर? फेज वन में मैंने आपको तीन चैप्टर्स को क्या किया था बेटा, नोट कराया था। तीन चैप्टर जो हमारे हैं वो फेज वन के चैप्टर्स हुआ करते थे। फेज वन के अंदर बच्चे मैं ऑर्गेनिक की जो लास्ट के जो तीन चैप्टर्स हैं उसके बारे में मैंने बात किया था। क्यों मैंने लास्ट के तीन चैप्टर लिए बच्चे, इसके पीछे का एक बहुत ही सिंपल और बेसिक सा रीजन है बेटा, क्योंकि लास्ट के जो तीन चैप्टर्स हमारे ऑर्गेनिक के वो बहुत ज्यादा इजी हैं, ठीक है, इजी है बोर्ड की पॉइंट ऑफ व्यू से। तो हम यहाँ पे बात करेंगे तो इजी चैप्टर्स जो हमारे हैं, जो हलवा चैप्टर्स हैं, उनको हम लोग पहले कंप्लीट करने वाले हैं और वहां से हमको टोटल ओवरऑल जो बच्चे हमको दस अंक मिलेंगे, उस दस अंक को पहले ग्रैब करना है बेटा, पहले पकड़ना है, पहले रखना है, ठीक है, उसको अपने मुट्ठी में रखनी है बच्चा, जिससे हमारे दस नंबर जो पूरा का पूरा तरीके से सेव हो पाएगा। क्लियर है सारे बच्चों को। और उसको जो टाइम लगने वाला है मैंने बताया था, उसको टाइम लगेगा चार घंटे तीस मिनट का टाइम दिया था, जिसमें मैंने तीन सॉरी तीस मिनट का जो है बफर टाइम भी दिया था। उस तीस मिनट में बफर टाइम में आप उसको जो है यूटिलाइज कर सकते हो, या फिर बेटा उस टाइम में आप ब्रेक ले सकते हो, जैसी आपकी मर्जी। मैं बार बार बोल रहा हूं बेटा, वो जो मैंने शेड्यूल बनाया था, वो जो टाइम बनाया था, वो हर एक स्टूडेंट के लिए, हर एक स्टूडेंट के लिए क्या होगा, वेरी होगा, अलग अलग होगा। क्यों अलग अलग होगा, इसके पीछे का बहुत बड़ा रीजन है, क्योंकि हर एक बच्चा डिफरेंट है, हर एक बच्चों की जो सोचने की शक्ति अलग है, हर एक बच्चे की जो मेंटेलिटी बेटा, जो कैपेसिटी है पढ़ने की, वो अलग अलग हो सकती है। तो मैं उम्मीद कर रहा हूं वो सारे बच्चों को जो समझ में आया होगा। वो मैं ये नहीं बोल रहा हूं बेटा कि आप जो सुबह उठे कितना टाइम करो, तो सारे बच्चे जो अलग अलग टाइम प्रीफर करते हैं। कई बच्चे जो सुबह पढ़ते हैं, कई बच्चे जो है रात को पढ़ते हैं, ठीक है, तो वो कई अपने अपने बच्चे के हिसाब से जो है अलग अलग हो सकता है। तो मैंने वो आपको एक टाइम फ्रेम दिया था, एक समय बताया था कि आप एक चैप्टर को कितने समय में करोगे तो आपका जो चैप्टर पूरा का पूरा जो है कंप्लीट हो पाएगा, उसके ऊपर अपन बात किए हुए थे। तो चलिए बच्चे इसी को जो है आगे बढ़ाते हुए फेज वन के बारे में बात करते हैं कि फेज वन के अंदर हमारे तीन चैप्टर होते हैं, सारे बच्चों को पता चल गया। अब जो तीन चैप्टर्स के भैया हम लोग यहाँ पे बात करेंगे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के बारे में।
क्वेश्चंस के बारे में बात करते हैं। तो हम क्वेश्चंस हमारे क्या होने वाले सर, वो हमारे बेहद ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होने वाले हैं। इन सारे क्वेश्चंस को मैं बोलता हूं हमारे डायमंड क्वेश्चंस होने वाले हैं। क्या बेटा, डायमंड क्वेश्चन होने वाले, बहुत कीमती क्वेश्चंस होने वाले हैं। ये ऐसे क्वेश्चंस होंगे जो हमारे बोर्ड में आए हुए हैं और सारे बच्चों को ये पता भी होगा, लेकिन मैं वापस से सारे बच्चों को ये रिवाइज कराऊंगा, सारे चीज बच्चों को मैं बताऊंगा कि कौन कौन से क्वेश्चन करने वाले हैं। और बच्चे ये जो क्वेश्चंस के अगर आंसर चाहिए होंगे सारे बच्चों को, तो वो क्या करेंगे, मेरे वीडियो लेक्चर प्रीफर कर सकते हैं, या फिर बच्चा आप लोग अपना बुक भी प्रिफर कर सकते हो, लेकिन किसी भी हालत में छोड़ के नहीं जाना है, ये प्रिफरेबल नहीं है भैया, ठीक है। आप किसी भी हालत में इसको छोड़ के मत जाइएगा, ठीक है। इतने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है सारे के सारे, ठीक है बच्चे। तो चलिए बात करते हैं हमारे चैप्टर नंबर जो चौदह है, जैव अणु जिसे हम बोलते हैं, उसमें जो है कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको ये दिख रहा होगा। अगर किन्हीं बच्चों को स्क्रीनशॉट लेना तो स्क्रीनशॉट ले लो, या फिर बेटा लिखना चाहो तो लिख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, वीडियो पॉज कर लेना, लिख लेना, ठीक है। चलिए बात करते हैं, पहला जो क्वेश्चन होने वाला है बेटा, यहाँ पे हम लोग न्यूक्लिक एसिड, न्यूक्लिक अम्ल क्या होती है मैंने बताया भी हुआ है, जैव अणु जब अपन पढ़े थे तो न्यूक्लिक एसिड के बारे में मैंने बताया था, उसका फॉर्मेशन कैसे होता है, जो हमारा प्रोटीन होता है वो कैसे बनता है, उसके बारे में अपन वहां पे बात किए हुए थे। तो यहाँ पे न्यूक्लिक एसिड बेटा, तो बच्चे अपन जो न्यूक्लिक एसिड क्या होता है इसके दो महत्वपूर्ण कार्य लिखिए, हमारे कुछ जो है इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। दूसरा जो होने वाला बेटा डीएनए आरएनए, जब मैं आप लोगों को बेटा क्या बेटा पढ़ाया था, डीएनए और आरएनए बताया, तो हमको सिर्फ बच्चे biology के फील्ड पे बात नहीं करनी, हमको सिर्फ केमिकल Chemistry के जो है टर्म्स पे बात करनी, मतलब कि हमारा जो एडेनिन होता है ग्वानिन से कैसे कनेक्ट होता है, वहां पे डबल बॉन्ड होता है, ट्रिपल बॉन्ड होता है, ये सारी चीजें मैंने आपको वहां पे बताया था। वो सारी चीजें अगर बच्चे आप वीडियो देखोगे तो आपको सारी चीजें एकदम क्रिस्टल क्लियर हो जाएगी। अगर नहीं करना बेटा, मैं लिटरली बता रहा हूं, अगर नहीं करना, वीडियो प्रीफर नहीं करना है तो आप क्या कीजिएगा, अपने बुक प्रेफर कीजिएगा, जिसको आपको सारी चीजें एकदम क्लियर हो जाएगी। सिर्फ बेटा ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इस टॉपिक को उठाइएगा, अपने बुक में खोजिएगा कहां पे टॉपिक है और उसको एक बार पढ़ लीजिएगा, ठीक है, जिससे आपके जो है कंसेप्ट बहुत अच्छे से क्लियर हो जाएंगे। और जो बच्चे मेरे वीडियो देखे होंगे बच्चे, उनको तो पता है कि अपन ने सारी चीजें अपन यहाँ पे कर चुके हैं, ठीक है। तो अगर जिनको रिवाइज करना है बेटा, एक सजेशन कर सकता हूं, अगर जिनको रिवाइज करना है मेरे वीडियो से तो वो क्या करेंगे, मेरे वीडियो को टू एक्स में कर सकते हैं, स्पीड बढ़ा दें, टू एक्स में करके बेटा आप लोग फटाफट रिवाइज कर सकते हैं। और इसको एक बार रीड कर दोगे तो भैया नहीं जाएगी दिमाग से, ठीक है, नहीं जाएगी दिमाग से। तो देखो बच्चे दूसरे क्वेश्चन की बात करता हूं, तो यहाँ पे डीएनए आरएनए के महत्वपूर्ण संरचनाएं एवं क्रियात्मक अंतर लिखिए, हमारा दूसरा क्वेश्चन होने वाला है। और बच्चे यहाँ पे ज्विटर आयन की हमारे जो है बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट, महत्वपूर्ण मैं बोलूं, अति भयंकर भयानक तरीके से महत्वपूर्ण बोलूं बेटा, ज्विटर आयन और पेप्टाइड पेप्टाइड बॉन्ड, ये दो क्वेश्चन जो है बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है हमारे लिए, तो ये दो क्वेश्चन छोड़ के ही मत जाना। क्लियर है सारे बच्चों को समझ में आया, ठीक है। तो यहाँ पे ज्विटर आयन और पेप्टाइड बॉन्ड ये जो है अति भयंकर इंपॉर्टेंट है बेटा, अति भयंकर, ठीक है। मैं इसको कुछ भी दे दूंगा, ट्रिपल स्टार फोर स्टार जैसा भी आपको चाहिए भाई लिख दो, लेकिन आपको भूल के नहीं जाना है। क्लियर है सारे बच्चों को? तो मैं आपको वापस से रिपीट करता हूँ, ज्विटर आयन और जो हमारा पेप्टाइड बॉन्ड, ठीक है बच्चे, ये मैंने बहुत ही बेहतरीन तरीके से बताया हुआ है कि ज्विटर आयन कैसे बनता है, क्या चीजें होती है। तो ये वीडियो लेक्चर में बेटा मैं उसको जो है एक्सप्लेन नहीं करने वाला हूं। अगर जिन बच्चों को जो है समझना है चीजें कैसे होती है, वो मेरे क्या करेंगे, मेरे इस चैप्टर के जैव अणु वाले चैप्टर के बच्चे वहां पे जाना, वहां पे प्लेलिस्ट के अंदर जो इसके लेक्चर्स होंगे, ठीक है, ज्विटर आयन और पेप्टाइड बॉन्ड के, तो वहां पे बेटा मेरे तीन लेक्चर्स है कुछ, ठीक है, तीन लेक्चर्स है, उन तीन लेक्चर्स को वापस से आप टू एक्स में देखोगे तो आपको सारी चीजें पता चल जाएगी, क्या क्या चीजें कैसे फ्लो करती, कैसे चीजें हमको समझनी है। क्लियर है सारे बच्चों को? तो इस प्रकार से अपन बात करते हैं प्रोटीन की प्राथमिक संरचना। बेटा मैंने यहाँ पे जो है आ, किसके अकॉर्डिंग बात की है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, मतलब भैया यहाँ पे अपन ने बात किया हुआ है जो प्रीवियस ईयर में आए होते हैं, हमारे जो प्रीवियस ईयर में क्वेश्चन आए बेटा, प्रोटीन की प्राथमिक संरचनाएं होती है। लेकिन बेटा अब ध्यान देना कि प्रोटीन की प्राथमिक संरचनाएं के साथ साथ उसकी द्वितीयक और तृतीयक संरचनाओं के बारे में भी बात कर सकते हैं। तो बच्चे आप लोग क्या करना, पूरी प्रोटीन की जो मेरी सीरीज थी, ठीक है, जो मेरे लेक्चर है प्रोटीन के, वो आप लोग प्रेफर कर सकते हो। वहां से पूरी की पूरी जो प्रोटीन है उसके बारे में आप सीख जाओगे और समझ जाओगे बेटा, और उसको एक्सप्लेनेशन देना भी सीख जाओगे कि कैसे चीजें हम लोग वहां पे पढ़ते हैं, कैसे उसको जो एक्सप्लेन करना है एग्जाम के अंदर, उसके बारे में मैंने वहां पे बहुत ही बेहतरीन तरीके से बताया हुआ है, ठीक है बच्चे। तो वहां पे प्रोटीन के मैं आपको बोल दिया कि प्राथमिक संरचना नहीं भाई, सारे संरचनाएं आपको पता होनी चाहिए कैसी चीजें होती है। और यहाँ पे बेटा एक जो है इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, अति भयंकर भयानक तरीके से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं बोलूं तो कार्बोहाइड्रेट्स की जो वर्गीकरण होते हैं, और साथ ही साथ प्यारे बच्चों प्रोटीन की मैं बात करूं तो यहाँ पे एक क्वेश्चन आप लोग मिस कर दीजिए कर दिए हैं, तो वो वो क्वेश्चन है बेटा रेशेदार प्रोटीन और गोले का गोलेदार प्रोटीन। तो बच्चे वहां पे जो है दो अंतर वहां पे आता है, मतलब तीन अंतर जो वहां पे आता है पूछे जाते हैं, तो वो प्रोटीन में जो अंतर है रेशेदार प्रोटीन और गोलेदार प्रोटीन में, उसको भूल के भी मत छोड़ना बेटा, भूल के भी मत छोड़ना, ठीक है, वो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट। तो वहां पे कुछ महत्वपूर्ण इंपॉर्टेंट की मैं बात कर दिया, ज्विटर आयन, पेप्टाइड बॉन्ड, ठीक है, और जो अंतर मैंने अभी बताया वो अंतर करके ही जाना है। क्लियर है सारे बच्चों को समझ में आया, ठीक है। तो इसको करने में मैं आपको बोला था बेटा, इसको करने में, ठीक है, इन सारे क्वेश्चंस को करने में आपको मैंने टाइम दिया था, बहुत ज्यादा टाइम दिया था, इसको मैंने टाइम दिया था एक घंटा तीस मिनट, मतलब डेढ़ घंटे मैंने टाइम दिया बेटा। इसको डेढ़ घंटे में आप इजिली कर दोगे भाई, इजिली इजिली सारे क्वेश्चंस कर दोगे, ठीक है। तो इस प्रकार से बच्चे हम लोग इस पूरा चैप्टर को डेडिकेट किए थे एक घंटा तीस मिनट, ठीक है, क्लियर सारे बच्चों को। अब जो है फटाफट आगे बढ़ते हैं, हमारे जो पंद्रहवां चैप्टर के बारे में बात करते हैं। पंद्रहवां चैप्टर क्या होता है? पंद्रहवां चैप्टर बेटा बहुलक है हमारा, जहां पे हमारे जो कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आपको यहाँ पे दिख रहे होंगे। ये हालांकि बेटा हमारा बहुलक जो पॉलीमर है थोड़ा बड़ा चैप्टर है, ठीक है, थोड़ा बड़ा चैप्टर, लेकिन यहां से जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं ना वो बहुत छोटे होते हैं। मतलब भाई हमको जो है पीवीसी का जो फॉर्मूला पूछ देगा, या फिर भैया पीवीसी की संरचना पूछ देती है, ठीक है, यहाँ पे टेफ्लॉन के बारे में पूछा जाता है, बेकेलाइट की संरचना कैसे होती है, बेकेलाइट फॉर्मेशन कैसे होता है, इसके बारे में यहाँ पे बात किया जाता है। तो वो बहुत छोटे छोटे क्वेश्चंस होते हैं बेटा, ठीक है, लेकिन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं, ठीक है, छोटे होते हैं लेकिन बच्चे बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं, तो इसको बहुत अच्छे से करके जाना। क्लियर है सारे बच्चे को समझ में आया? तो बात करते हैं बेटा यहाँ पे पहले क्वेश्चन की। तो यह होता है हमारा बहुलीकरण। बेटा पॉलीमर क्या होते हैं, ठीक है, पॉलीमर्स में कैसे पॉलीमराइजेशन होती है, बहुलीकरण कैसे होता है, इसके बारे में बात करना है। उसके बाद बेटा दूसरा जो क्वेश्चन होता है, निम्न बहुलकों को प्राप्त करने के लिए प्रयुक्त एकलक लिखिए। अब बच्चे यहाँ पे जो कुछ हमको फंडे दिए गए, मतलब पॉलीविनाइल क्लोराइड मतलब पीवीसी के बारे में बताया गया है, और बच्चे ये क्या टेफ्लॉन और बेकेलाइट के बारे में बताया गया है, ठीक है। ये जो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन है बेटा, तो अब बच्चों को दिमाग में ये आता है कि सर ये प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस तो है, लेकिन आपने मेंशन नहीं किया भैया, तो मैं क्या यहाँ पे लिख दूं, यहाँ पे लिखूंगा तो मानोगे क्या बेटा, ठीक है। यहाँ पे लिखूंगा कि ये भैया क्या दो हज़ार अठारह में पूछा गया है एस एट पे, दो हज़ार जो है बीस में पूछा गया है बीस में, ऐसा लिखूंगा तब मानोगे क्या, ठीक है। आपको अभी पढ़ाई पे फोकस करना है बेटा, इसको करके जाना, इसको करके जाना, यकीन मानो क्वेश्चन बहुत इजी होने वाले हैं बच्चे, ध्यान से समझना, इसको करके ही जाना, समझ में आया बेटा, ठीक है। अब बात करते हैं बेटा तीसरे क्वेश्चन की। अब देखो तीसरे क्वेश्चन में क्या बात करें, जिगलर नाटा उत्प्रेरक, ठीक है। जिगलर नाटा उत्प्रेरक क्या होता है, इसके उपयोग बताइए था, अल्प घनत्व और उच्च घनत्व में पॉलीथीन में अंतर, ठीक है। इसके साथ साथ बेटा थर्मोप्लास्टिक थर्मोसेटिंग भी होता है, वो आगे आने वाला क्वेश्चन, तो इसको फटाफट बेटा आप लोग क्या स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, बहुत बेहतरीन, बहुत जबरदस्त। चलिए बच्चे आगे बढ़ते हैं। अब देखो पीवीसी बेटा, ये छोड़ के मत जाना, पीवीसी क्या होती है, ठीक है, टेफ्लॉन और बेकेलाइट, ये और एसबीओना, ये चार क्वेश्चन जो मैंने अभी टिक कराया बेटा, ठीक है। रेड क्वेश्चन, इसको रेड मार्क दे देते हैं, चलो रेड मार्क दे देते हैं इसको, ये हमारा, ठीक है, टेफ्लॉन, ये हमारा बेकेलाइट और एसबीओना, ठीक है, ये जो है नायलॉन सिक्स सिक्स। ये पांच जो क्वेश्चन है बच्चे, ये पांच स्टार क्वेश्चन है, फाइव स्टार क्वेश्चन है, ये इसको भूल के भी मत छोड़ना, भूल के भी मत छोड़ना बेटा, ठीक है। इसको आप लोग करके ही जाना। और यहाँ पे एक क्वेश्चन मिस है बेटा हमारा, क्या है, थर्मोसेटिंग और थर्मोप्लास्टिक में अंतर, थर्मोसेटिंग और थर्मोप्लास्टिक में अंतर, तो उसको बच्चे अच्छे से करके जाना, ठीक है। मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, वो क्वेश्चन थोड़ा सा मिस हो गया है, ठीक है, थर्मो थर्मोसेटिंग, ठीक है, थर्मोसेटिंग, थर्मोसेटिंग और थर्मोप्लास्टिक में अंतर, ठीक है। कई बच्चे बोल देंगे भैया आप तो बताया नहीं थे सर, तो बच्चा थोड़ी सी आपको जो है दिमाग आनी चाहिए, ठीक है, थर्मोसेटिंग और थर्मो थर्मोप्लास्टिक, थर्मोप्लास्टिक, ठीक है। और इसको बहुत अच्छे से एक्सप्लेनेशन दिया हूं बच्चे की कैसी चीजें होती है, तो आपको ये याद करके जाना है, थर्मोसेटिंग और थर्मोप्लास्टिक में अंतर को याद करके रखना है, ठीक है बच्चा। तो इस तरीके से हमारा पूरा का पूरा ओवरऑल जो पंद्रहवां चैप्टर है बहुलक का वो कंप्लीट हो जाएगा। और इसको करने में कितना टाइम लग जाएगा बेटा, आपको लग रहा है कि भाई ये बहुत सारा बड़ा बड़ा क्या चीज लिख दी है यहाँ पे, ठीक है, हमको क्या समझ आ जाएगी सर? बिल्कुल बेटा, जो बच्चे सिंसियरली डेडिकेट हो गए भाई, हम मेरा जो वीडियो लेक्चर देखा उसको बहुत बेहतरीन बनने वाले बच्चे, बहुत बेहतरीन, बहुत इजी तरीके से मैंने बताया कैसी चीजें होती है। और इसको करने में बेटा मैंने आपको टाइम दिया हुआ है एक घंटा तीस मिनट का, एक घंटा तीस मिनट पूरा चैप्टर खत्म कर दोगे भाई, पूरा चैप्टर, पूरा का पूरा चैप्टर क्लियर। तो आप जो सिंसियरली इसको घर में बैठना, पढ़ना, बुक्स निकालना, आपको जो मर्जी है बेटा पढ़ना, ठीक है, आपको जो मर्जी है निकालना, बुक्स निकालना, ठीक है। आप वीडियो लेक्चर से पढ़ना चाहो वीडियो लेक्चर से पढ़ सकते हो, लेकिन आपको सिर्फ डेडिकेटली पढ़ना है। क्लियर है सारे बच्चे को समझ में आया? चलिए बच्चे यहाँ पे बात करते हैं आगे अब, ठीक है। अब फेज थ्री के बारे में, फेज थ्री सॉरी, हम चैप्टर थ्री के बारे में बात करते हैं। चैप्टर थ्री हमारा जो होता है बहुत ईजी चैप्टर, बहुत ज्यादा मक्खन, बहुत ज्यादा रसगुल्ला चैप्टर अगर मैं इसको बोलूं तो ये हमारा जो है दैनिक जीवन में रसायन, दैनिक जीवन में रसायन, ठीक है, ये हमारा चैप्टर होने वाला है सिक्सटीन, ठीक है। इस चैप्टर में बहुत ज्यादा ईजी यार, मैंने बताया ना, बहुत ज्यादा इजी क्वेश्चंस यहाँ से पूछा जाता है और इसको मैंने वन शॉट में कराया, बहुत बेहतरीन बात, इसको तो मैंने वन शॉट के अंदर कराया हुआ है। वन शॉट में मतलब भैया हमने जो है वहां पे 40 से 50 मिनट का होगा, लगभग 40 से 50 मिनट का होगा अप्रॉक्स उतना ही, ठीक है। तो वहां पे मैंने पूरे के पूरे चैप्टर्स को उतने 45 से 50 मिनट में खत्म किया है, ठीक है बच्चा। तो वहां पे आप लोग जाके पूरा लेक्चर देख सकते हो, ठीक है, पूरा लेक्चर देख दो तो यहाँ पे पूरे सारे कंसेप्ट समझ में आ जाएंगे आपको। क्लियर है सारे बच्चे को? तो यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इसको फटाफट सारे बच्चे क्या लो स्क्रीनशॉट ले लो, या फिर बेटा लिखना चाहो तो आप लिख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। चलिए बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, आगे बढ़ते हैं। और बेटा यहाँ पे कुछ जो है बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के ऊपर मैं बात करता हूँ, पहले स्क्रीनशॉट ले उसके बाद अपन बात करते हैं, ठीक है। चलिए बहुत बढ़िया, आगे बढ़ते हैं। चलो देखो अब बच्चे यहाँ पे कुछ हमारे जो है डायमंड क्वेश्चंस आते हैं भैया, ये सारे के सारे डायमंड है भाई, सारे के सारे डायमंड है। लेकिन इसके अलावा मैं कुछ जो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक्स के ऊपर मैं जो थोड़ा सा जो है प्रकाश डालना चाहता हूं। देखो बच्चे क्या होता है, हमारा जो प्रशांतक होता है, प्रशांतक को आप भूल के भी मत भूलना। दूसरी बात बेटा अम्लता रोधी जो होता है, एंटीसाइड जो होता है बेटा, इसको मत भूलना, ठीक है। अम्लता रोधी, ठीक है, प्रशांतक, ये कुछ जो है इंपॉर्टेंट जो कंसेप्ट है, कुछ इंपॉर्टेंट जो है टॉपिक्स है, ठीक है। उसके साथ साथ बेटा हमारा जो है दर्द निवारक, पीड़ा निवारक, तो बहुत ज्यादा इजी, ठीक है, एकदम बहुत ज्यादा इजी, इसको हम टिक नहीं करते हैं। अब देखो बेटा यहाँ पे ना एक जो है याद है खाद्य परीक्षक, इसको बेटा आप लोग क्या कीजिएगा नोट करके रखिएगा, क्योंकि ये जो है पॉसिबिलिटी है कि इस साल आ जाए, ठीक है, पॉसिबिलिटी कि इस साल आ जाए। तो इसको बेटा क्या करना कि खाद्य परीक्षक को आप लोग बहुत अच्छे से कॉपी के अंदर लिखिएगा और उसको जो है याद करके रखिएगा, क्योंकि ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है अकॉर्डिंग टू मी, ठीक है। मैं ये नहीं बोल रहा हूं यही आ जाएगा, लेकिन मेरे प्यारे बच्चों ध्यान सुनो, यहां से तीन नंबर के क्वेश्चंस आते हैं और तीन नंबर में कोई भरोसा नहीं होता बेटा कि कैसे क्वेश्चंस आ जाएंगे। तो आपको सारे क्वेश्चन बहुत अच्छे से बेहतरीन तरीके से आपको तैयार करके रखने पड़ेंगे। तो आप बच्चे क्या करिएगा, पूरे का पूरा लेक्चर्स देख सकते हो, ये बहुत ज्यादा ईजी है, ठीक है, बहुत ज्यादा ईजी चैप्टर है। यहाँ से बच्चे मैंने आपको वन शॉट कराया हो तो वहां वन शॉट से भी आप तैयारी कर सकते हो, या फिर बेटा आप इसको टॉपिक टॉपिक उठा के छोटे छोटे टॉपिक उठाओ, उसके बाद बच्चे क्या कर सकते हो, इस टॉपिक को प्रिपेयर कर सकते हो, बहुत ज्यादा ईजी। क्लियर सारे बच्चों को? अब मेरे प्यारे बच्चों ने बहुत सारा ये बात बोला कि सर आप एक साथ सारे क्वेश्चंस को जो है दे क्यों नहीं दे रहे, ठीक है, एक साथ सारे क्वेश्चंस को क्या कह रहे आप बता दो, हम सारे क्वेश्चंस को जो है देख लेंगे, हम आपके वीडियो फिर क्या हम जो है फॉलो कैसे करेंगे, ठीक है। तो सारे क्वेश्चंस एक साथ बता दो। तो इन्होंने इनका बोलना था, बहुत सारे बच्चों ने इनका सोचना होगा कि सारे क्वेश्चंस अगर एक साथ बता देते तो हम भैया हमारा टाइम सेव हो जाता। लेकिन प्यारे बच्चों आपका टाइम कितना ही सेव होता है ना, कितना सेव होता है, दस पंद्रह मिनट, दस पंद्रह मिनट ही सेव होता ना। लेकिन सोचो बच्चे, अगर मैं आपको सारे क्वेश्चंस एक साथ दे दिया रहता ना, तो आप जो है सिंसियरली ये चीजों को नहीं फॉलो कर रहे होते, ठीक है। पहली मेन रीजन, सिंसियरली चीजों को फॉलो नहीं कर रहे होते।
आपके पास बहुत इनफ टाइम था, साल भर टाइम था, लेकिन फॉलो नहीं किए ना भाई, ठीक है, फॉलो नहीं किए। अभी आपके पास जो है बहुत कम टाइम है, ठीक है, बहुत कम टाइम है, बहुत ज्यादा कम टाइम है, दो दिन का टाइम है, ठीक है। तो आप इसको जो है एकदम सिंसियरली फोकस होकर पढ़ाई करोगे। अगर मैं चीजों को बहुत सारा एक साथ दे दूंगा, बहुत सारी चीजों को एक साथ दे दूंगा, तो आप क्या करोगे, जल्दी जल्दी क्या करोगे बेटा, थोड़ा सा पढ़े, अच्छा हाँ ये अम्लता रोधी होती है, इसको फटाफट पढ़ने की कोशिश करनी। लेकिन मेरी एक बात याद रखना बेटा, मेरी एक बात अगर आप फॉलो कर दिए ना, एक बात अगर फॉलो कर दिए तो आपके नंबर बहुत ज्यादा बेहतरीन आएंगे बेटा, बेहतरीन आएंगे, ठीक है। सोचो भैया, अगर मैंने एक इस चैप्टर को पूरा का पूरा क्या बोला, एक घंटे तीस मिनट में कंप्लीट करना, एक घंटे तीस मिनट में कंप्लीट करना, ठीक है। मैं बार बार बोलता हूँ हर एक चैप्टर को इनफ टाइम दो, हर एक चैप्टर को इनफ टाइम दो, कोई भी चैप्टर कम छोटा बड़ा ज्यादा नहीं होगा बेटा, ठीक है। अनेक चैप्टर को इनफ टाइम दो, ठीक है। इसको भी हम एक घंटा तीस मिनट दे रहे हैं, तो एक घंटा तीस मिनट में केवल और केवल इनके चैप्टर्स पढ़ना और बार बार पढ़ना। अगर आप तीस, तीस मिनट में पढ़ लेते हो या फिर बेटा आप जो है उसको पढ़ने में एक घंटा लगा देते हो, लेकिन आपके पास तीस मिनट बाकी है, तो उसको आप यूज करो इसको रिवाइज करने में, इसको रिवाइज करने में यूज करना, ठीक है। इस तरीके से आप, ठीक है बच्चे, तो आपको ऐसी चीजें यहाँ पे बिल्कुल भी नहीं करनी है, कोई भी सोशल मीडिया हैंडल जो यहाँ पे आप यूज नहीं करना है फिलहाल ये चैप्टर्स कंप्लीट होने तक। क्लियर है सारे बच्चों को? तो देखो बच्चे, आपके पास सिर्फ और सिर्फ दो दिन ही बाकी है, मैं बार बार बोल रहा हूँ, सिर्फ और सिर्फ दो दिन बाकी है। अब ये दो दिन जो है जिंदगी में, ठीक है, आपको वापस नहीं आने वाले हैं, ठीक है। ये दो दिन जो है वापस आपको जो है जिंदगी में नहीं आने वाले हैं कि वापस से आप Chemistry का एग्जाम दे दो, ऐसा नहीं होने वाला है। तो यकीन मानो बेटा, आप लोग जो है बहुत अच्छे से शिद्दत से पढ़ाई करते रहिएगा। देखो बच्चे, एक सिंपल सी बात मैं बोलता हूँ, ठीक है, अगर जो बच्चा क्या करेगा है, अगर जो बच्चे के दिमाग में ये सेट हो जाता है कि भाई कुछ भी हो जाए, कुछ भी हो जाए लेकिन मैं ये करूंगा, ठीक है, कुछ भी हो जाए लेकिन ये चैप्टर्स मैं कंप्लीट करूंगा, अगर ऐसा एटीट्यूड आता है ना किसी भी बच्चे में, तो बच्चा बहुत अच्छे से फोड़ देता है, ठीक है। लेकिन जिस बच्चे में थोड़ी सी कमी होती है भैया, जो बच्चे थोड़ा सा कमजोर होता है, कम होता है, ठीक है, वो क्या करता है भैया, चीजों को स्किप करते जाता है। जिन हम जो है पूरी जो है साल भर बेटा, आप जो है साल भर क्या किया, चीजों को स्किप ही किए होगे, ठीक है, चीजों को स्किप किए होगे, चलो इसको कल कर लेते हैं, चलो इसको परसों कर लेते हैं, अरे Chemistry तो है, फर्स्ट चैप्टर तो मेरे को आता है भाई, नहीं करते अपन, ठीक है, एग्जाम में देख लेंगे, भाई एग्जाम आ गया, ठीक है, एग्जाम आ गया। रिग्रेट नहीं होना चाहिए बेटा, रिग्रेट नहीं होना चाहिए। जब आप एग्जाम दिला के आओ, जब आपके क्वेश्चन पेपर हाथों पे हो और आपको चीजें नहीं आ रही हो, तो उस टाइम पे बच्चे आपको रिग्रेट नहीं होना चाहिए, ठीक है। आप इस लेवल तक पढ़ाई कर दो कि भाई आप सारी चीजें एकदम जबरदस्त तरीके से फोड़ के आओ। क्लियर है सारे बच्चों को? तो होता क्या चीज़ है मेन, मेनली जो बच्चों में, ठीक है, बच्चे क्या करते हैं भाई, हम, हमको कुछ नहीं आता, अरे यार ये तो नहीं आ रहा, ठीक है, ये तो नहीं आ रहा, इसको क्या पढ़ते हैं, अगर तू नहीं पढ़ रहा चल ठीक है मैं भी नहीं पढ़ता, ठीक है, मतलब उनका एक ग्रुप बन जाता है भाई, ठीक है, जो होता है ना क्राइम पार्टनर टाइप का, ठीक है, क्राइम पार्टनर जो अगर तू नहीं कर रहा तो भाई मैं नहीं कर रहा, तो उनका एक ग्रुप बन जाता है, तो फिर लास्ट में जाके वो लोग पछताते हैं भाई। ऐसा मत कीजिएगा, कभी मत कीजिएगा, सिंसियरली चीज़ों को पढ़ो, सिंसियरली चीज़ों को समझो, कैसे चीज़ें होती है, ठीक है। अभी लास्ट टाइम है बेटा, आप लोग जो है बहुत अच्छे से फोड़ सकते हो। उम्मीद कर रहा हूँ सारे बच्चे जो है मेरे बहुत ज़बरदस्त तरीके से फोड़ने वाले हैं। तो चलिए बच्चे आए, हमारा जो है आज का जो वीडियो लेक्चर है फेज वन के बारे में यहाँ पे खत्म करता हूँ। ये पूरा बच्चा बेटा, ठीक है, ये जो पूरा का पूरा बच्चे डेडिकेट किया था फेज वन हमने डेडिकेट किया था साढ़े चार घंटे का। मैं आपको बता दूं बेटा, फेज वन जो मैंने आपको डेडिकेट किया था साढ़े चार घंटे का। अब साढ़े चार घंटे के बच्चे, ठीक है, साढ़े चार घंटे आपको सिंसियरली पढ़ना है। अब साढ़े चार घंटे का आपको कंटेंट पूरा मिल गया है, मिल गया बेटा, ठीक है। आप इसको बहुत बेहतरीन तरीके से साढ़े चार घंटे जो है पढ़ लीजिए, ठीक है, क्लियर है सारे बच्चों को। अब बच्चे साढ़े चार घंटे के बाद आपको जो है लास्ट अप्रॉक्स, ठीक है, अप्रॉक्स सात से आठ घंटे के बाद वापस से मैं आपको जो है कंटेंट देने वाला हूं। मतलब कि भैया वापस से मैं अपने फेज टू के अंदर जो है जाऊंगा। अभी हमारा फेज टू पूरा ओवरऑल जो है कंप्लीट हो गया, तो सारे बच्चे को बहुत अच्छे से समझ में आया होगा, उम्मीद कर रहा हूंगा। क्लियर है सारे बच्चे को। तो इसी के साथ बेटा हम लोग अपना आज का लेक्चर जो है, जो वीडियो जो है बेटा हम लोग यहीं पे खत्म करते हैं। बाय बाय बेटा, अच्छे से पढ़ते रहिएगा, ऑल दी बेस्ट।